Free candlesticks pattern course boom trade में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम सीखने वाले हैं how to read candlestick chart, type, how to use. हम कैंडलस्टिक्स चार्ट को किस तरह से रीड करेंगे और ये कितने प्रकार के होते हैं और इनको यूज कैसे किया जाता है। अब आते हैं टाइप। ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला रिवर्सल Candlesticks Pattern, दूसरा कंटिन्यूशन Candlesticks Pattern, तीसरा Natural Candlesticks Pattern. इन तीनों पैटर्न को हम आगे आने वाले Video में हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। अभी के लिए हम जानते हैं कि रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न क्या होता है। पहले आप बेसिक समझ लीजिए। जो रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, जैसे कि मान लीजिए मार्केट नीचे की साइड में आ रहा है, ठीक है, तो ऐसे Candlesticks पैटर्न जो हमें इंडिकेट करते हैं कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होगा, मतलब मार्केट नीचे आ रहा था, यहाँ पे कुछ ऐसे Candlesticks पैटर्न बनेंगे जो हमें इंडिकेट करेंगे कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होगा, मतलब ऊपर जाएगा। जब मार्केट नीचे आता है तो इसको बोलते हैं मार्केट बियरिश है। जब मार्केट ऊपर जाता है इसका मतलब मार्केट बुलिश है, ठीक है। तो जो रिवर्सल candlestick patterns होते हैं वो ऐसे पॉइंट पे इंडिकेट करते हैं कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होगा। अगर नीचे आ रहा है मार्केट तो यहाँ से ये इंडिकेट करेंगे कि मार्केट ऊपर जाएगा, मतलब बुलिश होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए मार्केट ऊपर जा रहा है ऐसे करके, यहाँ पे कुछ ऐसे Candlesticks पैटर्न बनेंगे जो इंडिकेट करेंगे कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होगा और नीचे की साइड में आएगा, मतलब कि मार्केट बियरिश हो जाएगा। अभी तक बुलिश था तो मार्केट अब बियरिश हो जाएगा, तो ये हो जाएगा रिवर्सल। मतलब अगर बुलिश है तो वहाँ से रिवर्स होके वो बियरिश हो जाएगा, अगर बियरिश है तो वहाँ से रिवर्स होके वो बुलिश हो जाएगा। तो रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न्स, ठीक है। जो, जो कंटिन्यूशन Candlesticks पैटर्न होते हैं वो कंटिन्यूशन को प्रेजेंट करते हैं, इंडिकेट करते हैं। जैसे कि अगर मार्केट बुलिश है तो ऐसे पॉइंट पे कुछ ऐसे Candlesticks पैटर्न बनेंगे जो हमें इंडिकेट करेंगे कि बुलिश को कंटिन्यू, कंटिन्यू करेंगे, मतलब जो बुलिश मार्केट है उसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इसी तरह अगर बीरिश मार्केट है, नीचे आ रहा है, तो इस जगह पे कुछ ऐसे Candlesticks पैटर्न बनेंगे जो हमें इंडिकेट करेंगे कि जो बीरिश मार्केट है उस बीरिश मार्केट को ये कंटिन्यू करेगा, ठीक है। अब आता है जो नेचुरल, Natural candlestick pattern हमें क्या इंडिकेट करते हैं।
वो हमें ये इंडिकेट करते हैं कि मार्केट न्यूट्रल रहेगा, ठीक है। अगर मार्केट नीचे साइड में आ रहा है तो यहाँ पे कुछ ऐसे कैंडल स्टिक पैटर्न बनेंगे जो हमें ये इंडिकेट करेंगे या तो यहाँ से ऊपर जा सकता है या तो यहाँ से नीचे आ सकता है, मतलब कि मार्केट न्यूट्रल रहेगा, ठीक है। तो अब आगे हम इन्हीं तीनों के बारे में डिटेल में समझने वाले हैं, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको इन दो बातों को सीखना होगा कि हमने बताया था कि बुलिश मतलब मार्केट ऊपर की साइड में जाएगा, बीरिश मतलब कि मार्केट नीचे की साइड में आएगा। अगर मार्केट नीचे की साइड में आ रहा है तो हम उसको बोलेंगे कि बेरिश है, अगर मार्केट ऊपर की साइड में जा रहा है तो हम उसको बोलेंगे बुलिश है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख रहे हैं अगर ग्रीन बनेगा, मतलब बुलिश मतलब ग्रीन, यहाँ पे क्या हो रहा है, बाइंग हो रही है। इस चीज़ को आपको याद रखना है, आगे काम आएगा। मतलब ग्रीन मतलब बाइंग हो रही है। अगर रेड कैंडल है उसका मतलब क्या होगा कि सेलिंग हो रही है, मतलब वो वहाँ पे सेल हो रहा है, ठीक है। ग्रीन कैंडल मतलब बाइंग हो रही है, रेड कैंडल मतलब सेल हो रहा है। ग्रीन कैंडल मतलब कि बुलिश, रेड कैंडल मतलब कि बेरिश। अब आपने इस चीज़ को बिल्कुल समझ लिया है। अब आगे बढ़ते हैं हम। आगे बढ़ने से पहले फिर आपको कैंडल को थोड़ा सा डिटेल में समझना होगा, ठीक है। हम हमने आपको जैसा कि बताया कि रेड मतलब सेलिंग हो रही है, ठीक है, ग्रीन मतलब कि बाइंग हो रही है, ठीक है। अब आपको समझना इसमें यह है, ये पूरे कैंडल को समझना है, ठीक है। तो ये जो कैंडल का क्या बोलते हैं, इसको बॉडी बोलते हैं। ये जो पूरा बना हुआ है, पूरा जितना ग्रीन है पूरा, इसको क्या बोलते हैं, बॉडी, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, बॉडी। और जो ये डंडी जैसा है, ठीक है, ये नीचे ऊपर जो डंडी जैसा है, इसको बोलते हैं विक। इसको क्या बोलते हैं, विक, ठीक है। आपको इन दो चीज़ों को समझना है कि ये कैंडल की बॉडी होती है, ये डंडी जैसा होता है, ये कैंडल का विक होता है। इसमें एक और चीज़ आपको समझना है, जो विक का जो सबसे ऊपर का होता है इसको बोलते हैं हाई लगाया है कैंडल ने, और जो नीचे जो रहता है विक का उसको बोलते हैं इस कैंडल ने लो लगाया है, ठीक है। आगे आने वाले जितने भी Candlesticks पैटर्न को हम सीखेंगे उसमें हम ये वर्ड यूज़ करेंगे कि इसने यहाँ पे हाई लगाया है, इसने यहाँ पे लो लगाया है, ये कैंडल का हाई है, ये कैंडल का लो है। तो इस चीज़ को आप अभी समझ लीजिए, क्योंकि आगे आने वाले हर Candlesticks पैटर्न में हम ये वर्ड को यूज़ करेंगे कि ये कैंडल हाई लगाया है, ये कैंडल लो लगाया है, ये कैंडल की बॉडी है, ठीक है। सेम इसी तरह ये भी इसमें बॉडी है, हाँ, और ये डंडी जैसा विक है, इसने यहाँ पे हाई लगाया है, इसने यहाँ पे लो लगाया है, ठीक है। बॉडी विक हाई लो, ये कैंडल का हमने समझ लिया। अब इसमें एक चीज़ और आपको समझना है, ठीक है। अगर ग्रीन कैंडल है तो बाइंग हो रही है, मतलब कि मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ था, यहीं पे बायर एक्टिव हो गए और उसको बाइंग करते करते यहाँ पे इसने हाई लगाया, लेकिन क्लोज यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो क्लोज यहाँ पे हुआ, ओपन यहाँ पे हुआ था ग्रीन कैंडल में। इसका उल्टा होता है ये रेड कैंडल में, मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ था, इसने यहाँ पे हाई लगाया लेकिन सेलर एक्टिव हो गए, इसको नीचे लेके आए और क्लोज यहाँ पे किए, ठीक है। इसलिए यहाँ पे सेलिंग प्रेशर है और यहाँ पे बाइंग प्रेशर है, ठीक है। तो इस तरह से आप हम पहले हमें कैंडल को समझना होगा। बॉडी एक बार फिर से हम आपको समझा देते हैं। बॉडी, विक, ये हाई, ये लो, ठीक है। सेम इसी तरह ये हाई, ये लो, ये बॉडी, ये विक। आगे आने वाले सभी हम Candlestick पैटर्न में हाई लो को यूज़ करेंगे, तो आप समझ ही गए होंगे कि हाई और लो कैंडल का क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं हम। हमने देखा था कि तीन Candlesticks पैटर्न होते हैं। पहला है रिवर्सल, दूसरा है कंटिन्यूशन, तीसरा है नेचुरल। सबसे पहले हम नेचुरल को डिस्कस करेंगे। Natural candlesticks pattern, अब यहाँ पे देख रहे हैं Natural Candlesticks पैटर्न, इसमें आते हैं डोजी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल करते हैं डोजी। डोजी कुछ इस तरह से होता है, आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। इसमें ना तो बॉडी होती है ना तो विक होती है, ठीक है। जहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था वहीं पे क्लोज हो गया है। तो ये Natural Candlesticks पैटर्न में आते हैं डोजी, मतलब कि मार्केट जहाँ पे ओपन हुआ था वहीं पे क्लोज हुआ। इसमें ना तो बॉडी है, ठीक है, इसमें ना तो बॉडी है और ना ही विक है, ठीक है। तो इसमें क्या है, open, open equal to close. जहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था वहीं पे क्लोज हो गया, मतलब प्लस के निशान जैसा बन गया। अब मार्केट डिसाइड ही नहीं कर पा रहा है कि ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ठीक है। तो ये जो Candlesticks पैटर्न है हमें नेचुरल, मतलब नेचुरल बताते हैं कि मार्केट या तो यहाँ से ऊपर भी जा सकता है या तो यहाँ से नीचे भी आ सक-, जा सकता है, ठीक है। डोजी के कई प्रकार होते हैं और इनको हमें किस तरह से ट्रेड करना है वो हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हमने कैंडल को आगे देखा था कि ये बॉडी था, इसमें इसमें भी ये बॉडी था, ये हाई लगाया था, ये लो लगाया था और इसको विक बोलते हैं। इसमें ना तो बॉडी है ना तो विक है, नेचुरल है, सीधे प्लस के निशान जैसा बना हुआ है, इसको बोलते हैं डोजी, ठीक है। अब हमने समझ लिया कि Natural Candlesticks पैटर्न को डोजी बोलते हैं। अब आगे देखते हैं कि डोजी कितने प्रकार के होते हैं और इसको हमें किस तरह से मार्केट में ट्रेड करना है और कैसे हमें सिग्नल को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। यहाँ पे हम डोजी फैमिली आते हैं। डोजी फैमिली में सबसे पहले है डोजी स्टार, दूसरा है लॉन्ग लेग डोजी, तीसरा है ग्रेव स्टोन डोजी, चौथा है बटरफ्लाई डोजी और पांचवा है फोर प्राइस डोजी, ठीक है। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट डोजी है ये है अपना बटरफ्लाई डोजी।
ग्रेव स्टोन डोजी और डोजी स्टार, ठीक है। अब इनको हम एक एक करके डिस्कस करते हैं और इनको ट्रेड कैसे करना है और इनको हमें सिग्नल को आइडेंटिफाई कैसे करना है वो हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं डोजी स्टार को, ठीक है। तो मान लीजिए मार्केट नीचे की साइड में ऐसे कैंडल बनाते हुए नीचे की साइड में आ रहा था, यहीं पे डोजी स्टार बन जाता है, ठीक है। यहीं पे क्या हुआ, डोजी स्टार बन जाता है। तो अब हमें कैसे इसको समझना है कि यहाँ से ऊपर जाएगा या फिर यहाँ से मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। तो जैसे ही अगर डोजी बना, डोजी स्टार बना, मार्केट इस तरह से नीचे आ रहा था, यहाँ पे डोजी स्टार बना, तो अब देखो बुलिश यहाँ से तब होगा, बुलिश मतलब कि ऊपर ऊपर की साइड में तब जाएगा जब यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बने, ठीक है। यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बने, जी हमने लिख दिया, मतलब ग्रीन कैंडल बने, जो इसका हाई है उसको ऊपर की साइड में ब्रेक करके क्लोज हो जाए, ठीक है। फिर से आपको समझाता हूँ, मान लीजिए ऐसे करके नीचे नीचे यहाँ पे डोजी बन गया, ठीक है। जैसे ही डोजी बना, हम यहाँ पे ग्रीन ले लेते हैं, जैसे ही डोजी बना तो अगर इसका जो हाई है, अगर यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल बन जाती है, ठीक है, इसका हाई हमने मार्क कर लिया, ये हाई था, और इसके हाई को ग्रीन कैंडल ब्रेक करके ऊपर क्लोज हो जाती है, ठीक है, तो हमें यहाँ पे साफ-साफ एक सिग्नल मिल रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर साइड में जाएगा, क्योंकि ये नीचे डोजी बन गया है, नेचुरल है कैंडल, ठीक है। जैसे ही इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल बनती है तो हमें इसी ग्रीन कैंडल पे एंट्री लेना है, बाइंग साइड में जाना है, एंट्री लेना है, और जो ये ग्रीन कैंडल का जो लो रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। अब ये स्टॉप लॉस क्या होता है, स्टॉप लॉस क्या होता है कि ये जो आपका जो बिग लॉस होता है, बिग लॉस को रिमूव करने के लिए हम यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाते हैं। स्टॉप लॉस अगर आप लगाएंगे तो आपका बिग लॉस होने से आप बच जाओगे, ठीक है। स्टॉप लॉस हम क्यों लगाते हैं, इसलिए लगाते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे एंट्री ले लिया है, बाइंग साइड में जा रहे हैं, अगर यहीं से मार्केट हमारा अगर ट्रेड अगर गलत हो जाता है, मार्केट अगर यहाँ से रॉन्ग साइड में जाने लगता है, तो हमने यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के रखा है, ठीक है, तो हमारा स्मॉल लॉस हो जाएगा और हम छोटा लॉस लेके निकल जाएंगे। लेकिन अगर हमारा ट्रेड सही हुआ यहाँ से तो हमें एक अच्छा टारगेट मिलेगा, और टारगेट हमें कितना देखने को मिलेगा, जितना ये यहाँ से नीचे की साइड में घिरा हुआ था उतना ही हमें इस कैंडल से ऊपर की साइड में टारगेट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमें डोजी स्टार को ट्रेड करना है। सेम इसी तरह इसको भी ट्रेड करना है जिस तरह से आपको डोजी स्टार को ट्रेड किया था, ठीक है। तो सबसे इम्पोर्टेंट इसमें है ये ग्रे स्टोन डोजी और बटरफ्लाई डोजी, ठीक है, ग्रे स्टोन डोजी और बटरफ्लाई डोजी।
तो अब हमें देखना है ग्रे स्टोन डोजी को। आप बिल्कुल ध्यान से सुनिए कि जहाँ भी अगर ग्रे स्टोन डोजी बन जाए, ठीक है, जहाँ भी अगर ग्रे स्टोन डोजी आपको दिखे वहाँ से मार्केट बेरिश होने वाला है, मतलब कि वहाँ पे सेलिंग प्रेशर आने वाला है और वहाँ से मार्केट गिरने वाला है, ठीक है। तो मान लीजिए मार्केट ग्रीन कैंडल बनाते हुए ऊपर के साइड में जा रहा था, ऐसे ग्रीन कैंडल बनाते हुए ऊपर के साइड में जा रहा था और यहीं पे ग्रे स्टोन डोजी बन जाता है। तो ये एकदम क्लियर इंडिकेशन है कि यहाँ से मार्केट नीचे की साइड में आने वाला है, यहाँ से मार्केट नीचे की साइड में आने वाला है। तो अब हमें इसको किस तरह से ट्रेड करना है, ठीक है। अगर ग्रे स्टोन डोजी कहीं भी दिख जाए तो वहाँ से सेलिंग प्रेशर आने वाला है, ठीक है। और ग्रे स्टोन डोजी हमेशा जहाँ पे आपको रेजिस्टेंस दिखे, जो रेजिस्टेंस एरिया है वहाँ पे अगर बन रहा है तो हंड्रेड परसेंट आपको वहाँ से सेल कर देना चाहिए। इसको ट्रेड कैसे करना है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे ग्रे स्टोन डोजी बन गया, हम्म, ठीक है। तो इसको ट्रेड कैसे करना है, इसके जो इसका लो है यहाँ पे एक रेड कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। एक मिनट, सॉरी, फिर से मैं आपको बनाता हूँ। इसके नीचे एक रेड कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। और ये जो रेड कैंडल है इसका जो हाई है यहाँ पे हमें स्टॉप लॉस लगाना है और इसका जो यहाँ पे लो है हमें यहीं पे एंट्री लेना है, मतलब कि सेल कर देना है, सेल साइड में जाना है, ठीक है। ग्रे स्टोन डोजी जहाँ दिखे आपको वहाँ से सेल करना है। अब आगे बढ़ते हैं बटरफ्लाई डोजी में। बटरफ्लाई डोजी अगर सपोर्ट के पास दिखे, ठीक है, अगर आपको Support & Resistance नहीं पता है तो मैंने एक वीडियो बनाया है डिटेल में, ठीक है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आई बटन पे भी दे रखा है, आप जाके उसको देख लीजिए। फिलहाल फिलहाल आपको अभी हम बता देते हैं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या होता है। जैसे मार्केट मान लीजिए इस तरह से जा रहा है, ठीक है, एक मिनट, ऐसे मार्केट जा रहा है, ठीक है, तो ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया हो जाएगा, ये हमारा सपोर्ट एरिया हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो रेजिस्टेंस एरिया रहेगा, मतलब कि वहाँ पर रेजिस्ट कर रहा है, उसको टच करके मार्केट नीचे के साइड में गिर जा रहा है, बार बार टच कर रहा है, गिर जा रहा है। और सपोर्ट जो हमारा एरिया रहेगा वहाँ से वो मार्केट टच करके वापस साइड में हमें बुलिश हो जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, इसके नीचे नहीं जा पा रहा है, यहाँ पे रजिस्ट ले रहा है, इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है। तो ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया हो जाएगा, ये हमारा सपोर्ट एरिया हो जाएगा। अगर सपोर्ट के पास अगर बटरफ्लाई डोजी बने, बटरफ्लाई मतलब तितली उड़ने वाली है, मतलब मार्केट यहाँ से बुलिश होने वाला है, ठीक है। तो जहाँ पे बटरफ्लाई मिले, ठीक है, बटरफ्लाई बटरफ्लाई मतलब उड़ने वाले हैं हम, मतलब बुलिश है मार्केट, वहाँ से मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। जैसे बटरफ्लाई बने, यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बने, ठीक है, जैसे ही बटरफ्लाई बने यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बने, आपको ऐसे एक ग्रीन कैंडल बनता हुआ दिखाई दे उसके ऊपर में, यहाँ पे हमें एंट्री लेना है और जो इस कैंडल का लो रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और हमें एक अच्छा खासा आपको टारगेट देखने को मिलेगा और यहाँ से हमें बाइंग करनी है, ठीक है।
जहाँ पे आपको ग्रे स्टोन डोजी देखे वहाँ पे सेल करना है, जहाँ पे आपको बटरफ्लाई देखे वहाँ पे आपको बाइंग करना है। ध्यान रखना है कि बटरफ्लाई हमेशा सपोर्ट के पास बने और जो ग्रे स्टोन डोजी है वो रेजिस्टेंस के पास बने, ठीक है। सेम इसी तरह फोर प्राइज है, इसको हमें कैसे ट्रेड करना है। जैसे ये फोर फोर प्राइस बना, अगर ऊपर के साइड में ग्रीन कैंडल बनती है तो हमें बाइंग साइड जाना है, ठीक है। अगर नीचे के साइड में अगर यहाँ पे फोर प्राइस है, डोजी है, अगर नीचे के साइड में अगर रेड कैंडल बनती है तो हमें सेल साइड जाना है। मैं इसको रेड करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये ये बना, अगर नीचे के साइड में अगर रेड बनता है तो हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और इसका स्टॉप लॉस लगाना है। जो कैंडल का हाई रहेगा उसका स्टॉप लॉस लगाना है और कैंडल का जो लो रहेगा वहाँ पे हमें एंट्री लेके सेल कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से हमें डोजी फैमिली को ट्रेड करना है। डोजी फैमिली एक Natural Candlesticks Pattern है, ठीक है। यही जो पांच है ये पांचों इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर से रिमाइंड करा देते हैं, बटरफ्लाई सपोर्ट के पास बने तो हमें बुलिश जाना है, ग्रे स्टोन डोजी अगर रेजिस्टेंस के पास बने तो हमें वहाँ से सेल करना है, मतलब मार्केट बीरिश है। डोजी बने, डोजी को किस तरह से ट्रेड करना है, अगर डोजी के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल बनती है तो बाई बाई के लिए जाना है, अगर इसके नीचे अगर रेड कैंडल बनती है तो हमें सेल के लिए जाना है, ठीक है। सेम इसी तरह लॉन्ग लेग डोजी में भी करना है और इसमें भी करना है। I hope आप डोजी फैमिली को समझ गए होंगे, ये कितने प्रकार के होते हैं, इसको किस तरह से ट्रेड करते हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे आता है Bullish Reversal Candlesticks Pattern, ठीक है। हमने देखा Natural Candlesticks Pattern, अब देखते हैं हम बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न। ऐसे कौन से Candlesticks पैटर्न हैं जो इंडिकेट करते हैं कि मार्केट बुलिश होने वाला है, ठीक है। मार्केट वहाँ से बुलिश होगा, मतलब कि वहाँ पे बाइंग प्रेशर आएगी, वहाँ से मार्केट ऊपर की साइड में जाएगा। तो यहाँ पे आता है सबसे पहले हैमर कैंडल। इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें। आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बात बताना चाहते हैं। अगर आपको हमारा फ्री का ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन करना है, जो हम फ्री में ट्रेनिंग प्रोग्राम देने वाले हैं, शेयर मार्केट का बेसिक से एडवांस का हम कोर्स फ्री में आपको ट्रेनिंग में बताने वाले हैं, ठीक है। जिन कोर्सेज़ को पचास हज़ार से एक लाख में मार्केट में सेल किया जाता है, उन सभी कोर्सेज़ को हम आपको फ्री में इस ट्रेनिंग में बताने वाले हैं। ट्रेनिंग ऑनलाइन होने वाली है, ट्रेनिंग को हम गूगल मीट पे करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपको इस Free Training Program में अगर ज्वाइन करना है तो बहुत अच्छी बात है, आप इस Free Training Program को ज्वाइन कर सकते हैं।
Training program को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना होगा, मैंने नीचे एक लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में अपस्टॉक्स का, आप उसमें जाके अपना अकाउंट बना लें, जो कि अपस्टॉक्स में अभी फ्री में अकाउंट ओपनिंग चल रहा है, तो आपका उसमें भी एक भी रुपये नहीं खर्चा होगा। आप जा कर के मेरे लिंक से अपना अकाउंट बनाएं और आपको नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पे आप अपना स्क्रीनशॉट भेजें अकाउंट ओपन करके, ठीक है। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे आपको हम डेट और टाइम बता देंगे और गूगल मीट का लिंक भी सेंड कर देंगे Training Program का। ये ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री होने वाली है, आपसे एक भी पैसा नहीं लिया जाएगा। इस Training Program में आपको बेसिक से एडवांस पूरा शेयर मार्केट के बारे में सिखाया जाएगा, ठीक है। और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी, ठीक है, कुछ ट्रेडिंग स्ट्रेटजी भी हम सिखाएंगे आपको और कुछ ट्रेडिंग सीक्रेट भी सिखाएंगे और ट्रेडिंग साइकोलॉजी, रिस्क मैनेजमेंट, ठीक है, कैसे जो प्रॉफिटेबल ट्रेडर होते हैं, कैसे वो एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनते हैं, वो उनका रूल क्या होता है, वो किस रूल को फॉलो करते हैं, क्या उनका सेटअप होता है, क्या ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी होती है, सारे सीक्रेट हम इस Free Training Program के माध्यम से आपको हम सिखाने वाले हैं। और लास्ट में आपको एक एडवांटेज मिलेगा इसका कि जैसे ही आप इस Training Program को ज्वाइन करते हैं, आपको दो महीने तक हमारे साथ लाइव ट्रेडिंग करने का मौका मिलेगा और आपके साथ हम लाइव इंट्राडे ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है। तो फटाफट जाके अपना अकाउंट ओपन कर लें और हमारे साथ जुड़ जाइए Free Training Program में। तो चलिए Video में आगे बढ़ते हैं। अब Video में हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं, अब हमने क्या बताया आपको कि अब हम सीखेंगे बुलिश Candlesticks Pattern, ठीक है। अब हम सीखने वाले हैं बुलिश Candlesticks Pattern. इसमें सबसे पहले आता है इसमें सबसे पहले आता है हैमर कैंडल, ठीक है, हैमर कैंडल। मार्केट नीचे की साइड में गिर रहा था, ठीक है। हैमर कैंडल कुछ इस तरह से दिखता है, हैमर मतलब हथौड़े की तरह कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आपको हमेशा एक चीज़ याद रखना है, प्रेशर। क्या याद रखना है, प्रेशर, ठीक है। जैसे कि आपको हमने कैंडल के बारे में बताया था, ठीक, कैंडल के बारे में बताया था, आपको सिर्फ ना प्रेशर देखना है, बुलिश प्रेशर है या बेरिश प्रेशर है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि ये जो विक है, हमने बताया था ना, इसको विक बोलते हैं, और ये क्या है, बॉडी है, ठीक है। तो विक कितना लंबा है नीचे की साइड में है, मतलब कि बायर यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाइंग प्रेशर है, मतलब कि बायर इसको उठा के ऊपर की साइड में लेके आ गए हैं, ठीक है। तो आपको सिर्फ इतना देखना है कि हैमर कैंडल, इसको याद रखना है, हथौड़े की तरह बनेगा ये, और हमेशा ये सपोर्ट के पास बनेगा, ठीक है। ये जिस रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, तो ये सपोर्ट के पास बनेगा हैमर कैंडल। जहाँ पर आपको हैमर कैंडल दिखे वहाँ पे ये इंडिकेशन है कि यहाँ से मार्केट बुलिश होने वाला है, यहाँ से ऊपर की साइड में जाने वाला है, ठीक है। अब हमें इसको किस तरह से ट्रेड करना है, जैसे ही हैमर कैंडल बने, ठीक है, तो इसका जो हाई है, इसका जो लो है, हमने हमने क्या बताया था आपको कि हम आगे आने वाले हर Candlesticks पैटर्न में हाई लो को हम यूज़ करेंगे। तो ये जो ऊपर का हाई इसने लगाया है और नीचे इसने लो लगाया है, ठीक है। तो बुलिश कब होगा, हमें इमीडिएट, जैसे हैमर बन गया तो हमें इमीडिएट बाई नहीं करना है, हमें हमें कंफर्म करना है कि सच में, क्या सच में यहाँ से बुलिश होने वाला है। तो कंफर्म कैसे करना है, जैसे ही इसका हाई ब्रेक करे एक अगली कैंडल, मैंने क्या बताया, हैमर बन गया, हथौड़ा बन गया, और वो भी सपोर्ट के पास बना है, मार्केट गिर रहा था, नीचे बना है, इसका मतलब बुलिश है। लेकिन हमें कंफर्म करना है। कंफर्म कैसे करना है, जैसे ही मान लीजिए कि इसका जो हाई है, अगली कैंडल इसने ऊपर ग्रीन कैंडल क्लोज हो गई, तो यहाँ पे हमें साफ साफ इंडिकेशन मिल गया है कि अब यहाँ से मार्केट बुलिश होने वाला है और इसी कैंडल पे हमें एंट्री लेना है, मतलब यहाँ पे एंट्री लेना है, ठीक है। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, जो इसका लो रहेगा यहाँ पे हमें एसएल लगा देना है, ठीक है। और टारगेट जो हमारा रहेगा, जितना ये नीचे की साइड में फॉल हुआ था उतना हमें पहला टारगेट लेना है टी वन, ठीक है। अब आपने एंट्री ले लिया, आपने स्टॉप लॉस फिक्स कर दिया, टारगेट फिक्स कर दिया, अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, या तो आपको टारगेट मिलेगा या तो आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, ठीक है। बहुत ट्रेडर क्या करते हैं, उनको पेशेंस नहीं होता है, जैसे एंट्री ले लेते हैं उनको डर लगने लगता है। प्रॉफिट हो अगर होने होना भी होगा तो उनको प्रॉफिट कम लेके वो पहले ही एग्जिट कर जाते हैं, ठीक है। तो आपको डरना नहीं है, ठीक है। जैसे ही आपने यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लिया कि हैमर कैंडल बनी है, बुलिश कैंडल बनी है, और हमने कंफर्म भी कर लिया कि इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल भी क्लोज हो गई है, तो हमें स्टॉप लॉस सेट कर देना है इसके नीचे। और ध्यान रखना कि स्टॉप लॉस एकदम इसके नीचे नहीं सेट करना है, थोड़ा सा बफर लगा के थोड़ा नीचे के साइड में हमें स्टॉप लॉस, जैसे यहाँ पे मान लीजिए आपने सौ रुपये में बाई किया है, ठीक है, तो आपको 98 का स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। थोड़ा बफर लगा के नीचे की साइड में आपको यहाँ पे यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा देना है और ऊपर की साइड में आपको टारगेट लगा देना है। ये कंफर्म मिल गया आपका, ठीक है। तो ये रहा हैमर कैंडल। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमने कुछ स्क्रीनशॉट आपके लिए लाया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मार्केट यहाँ पे नीचे साइड में गिर रहा था और यहाँ पे देख रहे हो आप हैमर कैंडल बनी है, बनी है हैमर कैंडल, यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनी है हथौड़े की तरह, ठीक है। इसका जो लो है हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना था, इसका जो हाई है, जैसे इसके हाई के ऊपर कोई कैंडल क्लोज हुई, ठीक है, इसने क्लोज हुई, हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है। और जितना गिरा था, देखो यहाँ पे जितना गिरा था ना, यहाँ पे हम एक लाइन खींच देते हैं, उतना ही हमें यहाँ पे टारगेट देखने को मिला है और स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, ठीक है। इस तरह से हमें हैमर कैंडल को ट्रेड करना है। अब आगे बढ़ते हैं, इन्वर्ट हैमर, इन्वर्टेड हैमर। वहाँ पे हमने देखा था हैमर, हैमर कुछ इस तरह से बना था। हम इसको ग्रीन में करते हैं पहले क्योंकि हम बुलिश देख रहे हैं।
ठीक है। हैमर जो था वो क्या था, ग्रीन में बना था, ये इस तरह से बना था हथौड़े की तरह। सेम इसका उल्टा होता है इन्वर्ट हैमर, सेम इसका उल्टा होता है इन्वर्ट हैमर, ठीक है, सेम इसका उल्टा होता है इन्वर्ट हैमर। अब इन्वर्ट हैमर को हमें किस तरह से ट्रेड करना है, सेम उसी तरह से। अगर मार्केट नीचे की साइड में आ रहा था, यहाँ पे इन्वर्ट हैमर बन जाए तो यहाँ पे इसका हाई हो जाएगा, इसका लो हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही इसके हाई पे कोई कैंडल ऊपर की साइड में ब्रेकआउट करके क्लोज हो जाए तो हमें इसी कैंडल पे एंट्री लेना है। हम्म, इसका जो लो रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और जितना ये नीचे की साइड में गिरा हुआ था उतना ही हमें ऊपर की साइड में हमें टारगेट लेना है, मतलब हमें यहाँ पे एंट्री लेना है, बाई कर लेना है। तो इस तरह से हमें इन्वर्ट हैमर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जैसा हैमर कैंडल था उसका सेम उल्टा इन्वर्ट हैमर होता है, ठीक है। ये भी अगर सपोर्ट के पास बनता हुआ दिखे तो मतलब वहाँ से मार्केट बुलिश है। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ इस तरह से दिखता है इन्वर्ट इन्वर्ट हैमर, ठीक है। मार्केट नीचे गिरा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन्वर्ट हैमर कैंडल बना और इसके हाई पे एक कैंडल देखो ग्रीन कैंडल क्लोज हो चुकी है। हमें यहीं पे एंट्री लेना है और यहाँ पे जो पोटेंशियल डायरेक्शन है वो अप साइड में जाएगा। जितना ही नीचे की साइड में गिरा था उतना ही ऊपर की साइड हमें टारगेट टी वन लेना है और ये जो इन्वर्ट हैमर है इसका जो नीचे का लो रहेगा उसका हमें स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। अब अगला देखते हैं क्या है। अगला है बुलिश इंगल्फिंग कैंडल। ध्यान रखिएगा कि अभी हम बात कर रहे हैं बुलिश, बुलिश कैंडल, मतलब ऐसे कैंडल जो हमें इंडिकेट करते हैं कि मार्केट बुलिश होने वाला है, मतलब वहाँ पे बाइंग प्रेशर आने वाला है, वहाँ से मार्केट ऊपर की साइड में जाने वाला है, ठीक है। तो जो बुलिश इंगल्फिंग है बहुत ही पावरफुल बुलिश मतलब की कैंडल है, बहुत ही पावरफुल बुलिश कैंडल है, ठीक है। बुलिश इंगल्फिंग मतलब कि यहाँ से मार्केट नीचे की साइड में आ रहा था, यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी, ठीक है, और उसके बगल में ही एक ग्रीन कैंडल बन गई है, ठीक है। मतलब कि जो रेड कैंडल थी उसको बगल में जो रेड, रेड कैंडल बनी, ग्रीन कैंडल बनी है, उसने क्या किया है कि रेड कैंडल को खा गया है, मतलब इंगल्फ कर लिया है, इसलिए इसको बोलते हैं बुलिश इंगल्फिंग, ठीक है। जो ये यहाँ पे सर्कल मारा हुआ है, ठीक है, ये पैटर्न जहाँ पे देखे वहाँ पे उसको क्या बोलते हैं, बुलिश इंगल्फिंग, वहाँ से मार्केट बुलिश होने वाला है, ठीक है। इंगल्फ मतलब कि खा गया है। रेड कैंडल आ रही थी, आ रही थी, आ रही थी, यहाँ पे रेड छोटी सी रेड कैंडल बनी, लेकिन उसके बगल में एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बन गया, उसके बगल में बड़ा सा ग्रीन कैंडल बन गया, ग्रीन कैंडल बन गया, मतलब कि खा गया है रेड वाले को, इंगल्फ कर गया है, तो उसको बोलते हैं बुलिश इंगल्फिंग, ठीक है। अब इसको ट्रेड कैसे करना है हमें, जैसे ही इसके हाई पे कोई ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाए हमें यहीं पे एंट्री लेना है और इसका जो लो रहेगा वहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और जितना ये मार्केट नीचे की साइड में गिरा हुआ था उतना हमें यहाँ पे टी वन लेना है, टा-, टारगेट वन लेना है और बाइंग साइड में जाना है, ठीक है। तो इस तरह से हमें बुलिश कैंडल को ट्रेड करना है।
यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं कि एक आपके लिए स्क्रीनशॉट हम दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मार्केट गिर रहा था, जैसे ही यहाँ पे देखिए आप एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बनी, मतलब कि रेड वाले को ग्रीन वाला खा गया है, खा गया है। तो यहाँ पे इंडिकेशन मिल रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर साइड में जाने वाला है। तो अब इसका जो नीचे वाला हिस्सा रहेगा उसका हमें हमें स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है। हाँ, जैसे ही उसके ऊपर कोई एक कैंडल क्लोज हुई वहाँ पे हमें एंट्री लेना है और हमें टारगेट के लिए बैठ जाना है। यहाँ पे हमें टी वन मिलेगा, पहला टारगेट मिलेगा। अब देखिए हमारा स्टॉप लॉस ये था, ठीक है। बहुत सारे जो इंट्राडे ट्रेडर होते हैं क्या करते हैं, एंट्री तो ले लिया लेकिन जैसे रेड कैंडल बनने लगती है वो डर के मारे एग्जिट कर देते हैं। लेकिन आपका जो स्टॉप लॉस है यहाँ पे है, जब तक स्टॉप लॉस हिट ना हो तब तक आप एग्जिट मत करिए, डरिए मत, ठीक है। तो इस तरह से मार्केट अप साइड में यहाँ पे गया हुआ है। तो इस तरह से हम बुलिश कैंडल को ट्रेड कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम। अगला जो बुलिश कैंडल है वो है मॉर्निंग स्टार। ये भी बहुत ही पावरफुल बुलिश कैंडल है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से दिखता है, जो ये पूरा सर्कल मारा हुआ है इसमें, मतलब कि जैसे ये ग्री ये रेड कैंडल बनी है, फिर छोटा सा एक रेड कैंडल बना है, फिर एक ग्रीन कैंडल बना है। ये तीनों कैंडल का जो कॉम्बिनेशन है, ठीक है, रेड कैंडल, फिर छोटा रेड कैंडल, फिर इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल, ये जो तीनों कैंडल का जो कॉम्बिनेशन है ये क्या बोलते हैं इसको, मॉर्निंग स्टार। मतलब मॉर्निंग होने वाली है, मतलब उदय होने वाला है, सुबह होने वाली है, यहाँ से मार्केट बुलिश होने वाला है। जैसे ही इसके ऊपर कोई ग्रीन कैंडल क्लोज हुई हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है, ठीक है। हम आपको दिखा रहे हैं एंट्री कैसे लेना है, यहाँ पे एंट्री ले लेना है। इसका जो लो रहेगा हमें स्टॉप लॉस लगाना है और जो हमारा टारगेट रहेगा जितना गिरा हुआ उतना ऊपर की साइड में हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। तो इन सभी कैंडल को आपको समझना है, देखना है और याद करना है, ताकि लाइव मार्केट में जहाँ भी ये ये बने आपको तुरंत समझ में आ जाए कि ये मार्केट यहाँ से इस तरह से बिहेव करने वाला है, ठीक है। आप आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आपको इसकी पूरी की पूरी PDF बुक चाहिए तो नीचे नंबर दिख रहा होगा, आप उस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करें, मैसेज करें, आपको हम PDF बुक भी दे देंगे। नहीं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम PDF बुक डाल देंगे, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मॉर्निंग स्टार कैंडल के बारे में हमने देखा, एक बुलिश कैंडल है। जैसा कि इस स्क्रीनशॉट में आप देख रहे हैं, एक रेड कैंडल, फिर से एक छोटा रेड कैंडल और यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल। इन तीनों कैंडल का कॉम्बिनेशन एक क्या होता है, मॉर्निंग स्टार। हमने इसके लो पे हमें स्टॉप लॉस लगाना था, स्टॉप लॉस हिट अभी तक हुआ नहीं है। जैसे मार्केट गया ऊपर के साइड में अच्छा खासा टारगेट मिला, ठीक है। ये बात ध्यान रखना कि कभी भी मार्केट ऐसे ऐसे ऊपर की साइड में नहीं जाता या तो ऐसे साइड नीचे की साइड नहीं आता है, ठीक है। इस मार्केट का जो डायरेक्शन होता है कुछ इस तरह से होता है और ये ऊपर की साइड में जाता है, ठीक है।
आ, अगर आपको ट्रेंड के बारे में नहीं पता है, देखिए मैं बता देता हूँ आपको कि दो तीन तरह के ट्रेंड होते हैं। एक अप ट्रेंड होता है, एक डाउन ट्रेंड होता है और एक साइडवेज ट्रेंड होता है। ठीक है, साइडवेज ट्रेंड होता है, अप ट्रेंड होता है और डाउन ट्रेंड होता है। ठीक है, तो जो जो भी जहाँ पे भी बुलिश कैंडल बने वहाँ से हमें इंडिकेशन मिलता है कि अब मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड में जाने वाला है। देखिए अभी अप ट्रेंड में चला गया है। ठीक है, इस तरह से अप ट्रेंड में जा रहा है और हमारा स्टॉप लॉस अभी तक हिट नहीं हुआ है। तो इस तरह से डरने की बात नहीं है जब तक स्टॉप लॉस आपका हिट ना हो। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगली बुलिश कैंडल क्या है वो हम देखते हैं। अगली अगली बुलिश कैंडल है प्राइजिंग पैटर्न। ठीक है, ये भी एक बहुत पावरफुल बुलिश कैंडल है प्राइजिंग पैटर्न। ठीक है, इस ये कुछ इस तरह से दिखता है। अब इसको हमें ट्रेड किस तरह से करना है वो हम आपको बताते हैं। प्राइजिंग पैटर्न में क्या होता है कि जैसा कि आप देख रहे हैं मार्केट नीचे की साइड में आ रहा था। ठीक है, यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल है। ठीक है, तब क्या होता है कि इसका जो 50% है, यहाँ पे लिखा है closing should be more than 50% of the previous candle. मतलब मतलब कि जो अगला जो ग्रीन कैंडल होगा, ठीक है, तो वो क्या करेगा कि जो पिछला वाला जो कैंडल है, जो रेड कैंडल है, उसका जो 50% है उसके ऊपर क्लोज होने की कोशिश करेगा और क्लोज हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो जैसे ही मार्केट नीचे आ रहा था, यहाँ पर रेड कैंडल है, लेकिन उसका जो अगला कैंडल बनेगा, जो ग्रीन कैंडल बनेगा, इसका जो इस कैंडल का जो 50% है, क्या है, इस कैंडल का जो 50% है, मतलब यहाँ 50% में हम लाइन ड्रॉ कर देंगे और इसके ऊपर क्लोज हो जाएगा। ठीक है, जैसे इसके ऊपर क्लोज होगा तो वहाँ पे क्या इंडिकेशन है, वहाँ पे ये इंडिकेशन है कि मार्केट यहाँ से बुलिश होने वाला है। ठीक है, मार्केट यहाँ से बुलिश होने वाला है। <clears throat> अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें ना विक नहीं होना चाहिए, ये जो पहले इसमें सिर्फ बॉडी होनी चाहिए। पिछले कैंडल में विक होती थी ना, तो प्राइजिंग पैटर्न में सिर्फ बॉडी होनी चाहिए, विक नहीं होना चाहिए। ठीक है, बॉडी होगा, पिछला वाले कैंडल में रेड कैंडल बनी है, सिर्फ बॉडी है। इसके बाद जो ग्रीन कैंडल बनेगी उसमें उसमें भी बॉडी होनी चाहिए, विक नहीं होनी चाहिए। लेकिन इसका जो 50% है इसके ऊपर क्लोज होना चाहिए। ठीक है, जैसे इसके ऊपर क्लोज हुआ, ठीक है, अब हमें कंफर्म करना है। कंफर्म कैसे करना है, इसके ऊपर एक और ग्रीन कैंडल बनने देना है। ठीक है, जैसे बन जाएगा हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और इसका जो लो रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और टारगेट हमें कितना सेट करना है, जितना ये नीचे की साइड में गिरा था उतना ऊपर की साइड में टारगेट देखने को मिलेगा। तो ये रही प्राइसिंग पैटर्न, candlesticks पैटर्न। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है, यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट है प्राइसिंग पैटर्न का। ठीक है, सॉरी ये गलत स्क्रीनशॉट है, आगे देखते हैं हम। आगे आता है थ्री वाइट शोल्डर।
थ्री वाइट शोल्डर, ये भी एक strong bullish candlesticks pattern है जिसका पोटेंशियल अप साइड में जाता है, जो डायरेक्शन होता है अप साइड में जाता है। मार्केट नीचे की साइड में आ रहा था, हम्म, लेकिन यहाँ पे लगातार अगर तीन बार आपको दिख जाए, तीन कैंडल लगातार, ठीक है, लेकिन जो कैंडल होनी चाहिए कैसे होनी चाहिए, हर बार इसके ऊपर क्लोज होनी चाहिए, ठीक है। जैसे इसका हाई है इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज हो गई, जैसे इसका हाई है इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज हो गई, जैसे ये तीन बार दिख जाए तो ठीक है, तो हाई बुलिश प्रेशर है यहाँ पे। हम्म, जो अगली कैंडल बनेगी हमें वहीं यहाँ पे एंट्री ले लेना है, चाहे वो रेड बने चाहे ग्रीन बने उससे मैंने मतलब है, लेकिन ये तीनों दिख जाना चाहिए आपको जहाँ पे लगातार, तो वहाँ पे हमें बुलिश सिग्नल का इंडिकेशन है और वहाँ पे आपको एक अच्छा खासा ऊपर के साइड में एक बाइंग प्रेशर देखने को मिलेगा और आपका टारगेट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो थ्री वाइट शोल्डर्स ये एक बुलिश Candlesticks पैटर्न है। अब आगे आता है माराबुजू कैंडल स्टिक पैटर्न। ये भी एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल है, ठीक है। माराबुजू, माराबुजू में क्या होता है कि हम पहले क्या देखते थे कि बॉडी होता है वीक होता है, ठीक है, लेकिन माराबुजू में क्या होता है, वीक नहीं होता है, ओनली बॉडी होती है, ठीक है, ओनली क्या होती है, बॉडी होती है। तो माराबुजू Candlesticks पैटर्न जहाँ भी आपको दिखे वहाँ से बुलिश सिग्नल है, ठीक है। <clears throat> माराबुजू अगर ग्रीन है, याद रखना ग्रीन है तो वहाँ से बुलिश सिग्नल है। अगर जहाँ पे माराबुजू बन रहा है अगर वो रेड है, यहाँ रेड कैंडल है, तो वहाँ से बीरिश होगा, ठीक है। तो अभी हम बुलिश कैंडल की बात कर रहे हैं तो हम बुलिश कैंडल को देख रहे हैं। तो जहाँ पे भी ग्रीन माराबुजू बने वहाँ से हमें बाइंग की प्रेशर आएगी, मतलब यहाँ से बायर एक्टिव होंगे, मार्केट को ऊपर ले जाएंगे। हमें इस, इसे किस तरह से ट्रेड करना है, जैसे ही इसके हाई के ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाए, ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाए, हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है। हमारे जो स्टॉप लॉस रहेगा, हमारा स्टॉप लॉस इसका लो रहेगा, ठीक है। I hope आपको वीडियो में समझ में आ रहा होगा और आपको मज़ा आ रहा होगा सीखने में, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं अगला जो हमारा बुलिश Candlesticks पैटर्न है वो है three inside up candlestick pattern, ठीक है। Three inside up candlestick pattern, इसमें क्या होता है कि जैसे ही मार्केट मान लीजिए नीचे की साइड में आ रहा था, ठीक है, यहाँ भी ये जो एरो बना हुआ है इसको सिर्फ एरो मत देखिए, यहाँ पे भी कैंडल बनता हुआ आ रहा था, तो हमने पीपीटी में सिर्फ इसको एरो की तरह से आपको बता दिया है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे कैंडल बनते हुए नीचे की साइड में आ रहा था, यहाँ पे जो लास्ट रेड कैंडल है उसके अंदर में एक ग्रीन कैंडल बन जाए, क्या बन जाए, उसके अंदर में एक ग्रीन कैंडल बन जाए, मतलब कि इनसाइड, इसको इनसाइड कैंडल भी बोलते हैं, ठीक है। मतलब कि इसके अंदर में ये जो रेड कैंडल है इसके अंदर में ही एक ग्रीन कैंडल बन जाए, और ये जो ग्रीन कैंडल है इसके बाद एक ग्रीन कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर की साइड में क्लोज हो जाए। तो ये जो तीनों पैटर्न बनता है इसको बोलते हैं three inside up candlestick pattern, ठीक है। और एक और बताता हूँ आपको सीक्रेट, ठीक है। जहाँ पे भी ये इनसाइड कैंडल दिखे आपको, ठीक है, जैसे मान लीजिए मार्केट नीचे आ रहा था, नीचे आ रहा था, यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी, फिर इसके अंदर में एक ग्रीन कैंडल बन गई, ठीक है, इसके अंदर में एक इनसाइड कैंडल बनेगी। जब भी इनसाइड कैंडल को ऊपर की साइड में कोई कैंडल ब्रेक करता है, ब्रेक करके वहाँ पे क्लोज हो जाता है, तो एकदम क्लियर क्लियर यहाँ पे इंडिकेशन है कि यहाँ से मार्केट बुलिश होने वाला है, ठीक है। सेम इसी तरह अगर मार्केट ऊपर के साइड में जा रहा था, यहाँ पे कोई ग्रीन कैंडल बनी और इसके अंदर में एक रेड कैंडल बन गई, ठीक है, रेड कैंडल बन गई इसके अंदर में, तो ये भी इनसाइड कैंडल हो जाएगी। अगर इसके नीचे कोई कैंडल अगर रेड कैंडल ब्रेक कर दे तो यहाँ से मार्केट नीचे गिरने वाला है, ठीक है, वो हम बीरिश में देखेंगे आगे। तो ये जो पैटर्न है आप, आपने इसको देख लिया, three inside up candlesticks pattern. और इसको भी याद रखना कि इनसाइड कैंडल, इनसाइड कैंडल की एक ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी होती है, वो हम इसके लिए एक स्पेशल Video आपको हम बना देंगे, इनसाइड कैंडल को कैसे ट्रेड करते हैं, ठीक है, लाइव मार्केट में हम दिखा देंगे आपको। ये भी ध्यान रखना कि ये, ये भी बहुत पावरफुल बुलिश कैंडल है। बुलिश हरामी, ठीक है, बुलिश हरामी कैंडल। बुलिश हरामी में क्या है कि जैसे मार्केट नीचे आ रहा था, बुलिश हरामी मतलब कि इनसाइड कैंडल, याद रखना बुलिश हरामी मतलब वही है जो हमने पीछे देखा इनसाइड कैंडल, जिस कैंडल के बारे में हम बात कर रहे थे इनसाइड कैंडल, मतलब इस कैंडल के अंदर में एक छोटा सा कैंडल बनता है लेकिन ग्रीन बनना चाहिए, ठीक है, ग्रीन बनना चाहिए, तो इसको बोलते हैं बुलिश हरामी। और इसका जो सिग्नल होता है वो होता है बुलिश, ठीक है। अब हमें इसे किस तरह ट्रेड करना है, जैसे ही इसका हाई है, यहाँ पे कोई एक ग्रीन कैंडल क्लोज होती है, हमें कंफर्म करना है, ठीक है। जैसे ये कैंडल बन गया, आपको तुरंत एंट्री नहीं ले लेना है, हमें क्या करना है, कंफर्म करना है कि सच में क्या ये बुलिश होने वाला है। तो कंफर्म तभी होगा जब इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज हो। हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और इसका स्टॉप लॉस लगाना है, और टारगेट जितना गिरा था उतना हमें टारगेट देखने को मिलेगा टी वन, ठीक है। तो इस तरह से हमें बुलिश हरामी को ट्रेड करना है। अब अगला आता है जो बुलिश कैंडल है वो है tweezer bottom candlesticks pattern, ठीक है, ट्वीजर बॉटम।
ट्यूजर बॉटम में क्या होता है, जैसे मार्केट नीचे आ रहा था, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि इस कैंडल के अंदर में एक इन्वर्टेड हैमर जैसा कैंडल आपको बनता हुआ दिखेगा, ट्यूजर बॉटम, ठीक है। इस कैंडल के अंदर में एक आपको इन्वर्टेड हैमर हैमर कैंडल जैसा आपको बनता हुआ दिखेगा। हमने पहले देखा था ना हैमर कैंडल, बुलिश कैंडल, फिर इन्वर्टेड हैमर कैंडल देखा था। तो यहाँ पे एक inverted handle inverted hammer candle बनता हुआ आपको दिखेगा इस कैंडल के अंदर में, ठीक है। तो वो हो जाएगा ट्यूजर बॉटम, मतलब बॉटम पे कुछ ऐसा बनना चाहिए। अगर एक बना है, अगर दो बन गया है तो ये सब यहाँ पे ट्यूजर बॉटम हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं tweezer bottom candlesticks pattern. देखिए ऐसे बहुत सारे बुलिश Candlesticks पैटर्न हैं। देखो आपको इनको याद करना और इनको लाइव मार्केट में देख के पहचानना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अभी हम आपको बताएंगे कि किन किन चीज़ों को आपको याद करना है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी पहले हम देख लेते हैं कि कितने प्रकार के ये होते हैं बुलिश कैंडल। तो ये जो ट्यूजर बॉटम है इसको हमें किस तरह से ट्रेड करना है। जैसे इसका हाई है, यहाँ पे कोई एक ग्रीन कैंडल अगर बनती है तो हमें कंफर्मेशन मिल जाता है, हमें यहीं पे एंट्री लेना है और इसका जो नीचे का लो रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। टारगेट जो हमें देखने को मिलेगा, जहाँ जितना नीचे गिरा था उतना हमें पहला टारगेट लगा देना है, ठीक है। तो ये रहा ट्यूजर बॉटम आपका। इसी तरह same three outside up candlesticks pattern, market नीचे के साइड में गिर रहा था, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा रेड कैंडल बनती है, यहाँ पे आप देख रहे हैं बुलिश इंगल्फिंग कैंडल भी आप बता सकते हो, ठीक है, बुलिश इंगल्फिंग कैंडल, क्योंकि पहले हम हमने हमने आपको बताया था कि रेड कैंडल बनेगी और उसके बगल में एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बन जाएगी, रेड कैंडल है। मैं आपको कलर में बताता हूँ। पहले पहले मैंने यहाँ पर आपको बताया था ना रेड कैंडल बनी, फिर मैंने आपको बताया था कि इसके बाजू में अगर ग्रीन कैंडल बन गई तो ये इंगल्फ हो जाएगा, मतलब खा गया है, तो ये बुलिश इंगल्फिंग है। तो ये उसी का रूप है कि यहाँ पे एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल आप देख सकते हो और हम यहाँ पे कंफर्मेशन कर लिए हैं, ठीक है, कंफर्मेशन कर लिए हैं कि बुलिश इंगल्फिंग का कंफर्मेशन कर लिए कंफर्मेशन कर लिए हैं कि बुलिश इंगल्फिंग का ये सिग्नल अच्छा है, गुड है और हमें ऊपर की साइड में बाइंग करना है, ठीक है। ट्रेड कैसे करना है, यहीं पे एंट्री लेना है और इसका स्टॉप लॉस लगाना है और जितना टारगेट ये गिरा था उतना ऊपर की साइड में हमें टारगेट मिलेगा। तो इस तरह से हमें three outside up candlesticks pattern को ट्रेड करना है। बहुत सारे Candlesticks पैटर्न हैं, आपको इनको याद करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तभी लास्ट में आपको हम एक ट्रिक बताने वाले हैं किस तरह से आपको किन किन को ही सिर्फ देखना है। अब आगे आता है one nick pattern. One nick pattern में क्या होता है, जैसे मार्केट गिरा था ना, तो इसका जो लो रहेगा, इस कैंडल का जो लो रहेगा, तो नीचे एक ग्रीन कैंडल बनेगी और इसके लो को जो टच करके वहीं पे क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये वन निक पैटर्न है।
ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट Candlesticks पैटर्न है, बुलिश कैंडल। तो जैसे ही मार्केट नीचे आ रहा था, ठीक है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल, अरे सॉरी रेड कैंडल बनी, यहाँ पे भी रेड कैंडल बनती हुई आ रही थी मार्केट, लेकिन हमने एरो के जैसा आपको बता दिया है, हाँ। तो इसका जो लो है, जैसे यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है, इसके लो के एकदम टच करके क्लोज हो जाती है। अब हमें कंफर्म करना है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनने देना है, हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और इसका स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है, इसका स्टॉप लॉस लगाना है। और टारगेट हमें कितना मिलेगा, जितना नीचे गिरा था उतना अप साइड में हमें टारगेट देखने को मिलेगा। तो ये रहा वन निक पैटर्न। अब हम देख रहे थे बुलिश, अब हम देखेंगे bearish candlesticks pattern. Bearish candlesticks pattern शुरू करने से पहले अब हम, हम आपको एक बार शुरू से रिवाइज करवा देते हैं कि बुलिश Candlesticks पैटर्न कौन-कौन थे, ठीक है, और कौन-कौन इंपॉर्टेंट हैं। इतने सारे आप याद नहीं कर पाएंगे, कौन-कौन इंपॉर्टेंट हैं, इनको किनको आपको याद करना है, ठीक है। तो अब पीछे ले चलते हैं आपको, हम पीछे आते हैं, स्टार्टिंग से आपको बताते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट कौन-कौन से कैंडल थे। पहला आपको हैमर देखना है। हैमर बहुत ही इंपॉर्टेंट बुलिश कैंडल है, हैमर को आपको याद करना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दूसरा है इन्वर्टेड हैमर, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बुलिश कैंडल है। याद रखना कि जितने भी बुलिश कैंडल हैं सपोर्ट के आसपास बनता हुआ दिखे। Support and Resistance आपको नहीं पता है तो मैंने वीडियो बना दिया है, लिंक मैंने दिया, दिया है डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे भी दिया है, जाकर के आप उसको देख लें Support and Resistance का Video. बुलिश इंगल्फिंग, ठीक है, bullish engulfing, hammer, inverted hammer, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बुलिश कैंडल हैं, इनको आपको याद करना है। मॉर्निंग स्टार भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट Candlesticks पैटर्न है, ठीक है। कितना हो गया आपका, हैमर, इन्वर्टेड हैमर दो, बुलिश इंगल्फिंग तीन, मॉर्निंग स्टार चार। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो आपको बता रहे हैं हम। थ्री वाइट शोल्डर, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पांचवा ये हो गया, इसको आपको याद करना है, ठीक है। माराबोजू, ये भी most important candlestick pattern bullish candle है, जहाँ पे दिखे आपको यहाँ पे बाई करना है। इमीडिएट बाई नहीं करना है आपको, हमने एंट्री कैसे लेना है बताया है। जैसे ही कैंडल दिखे मतलब कि आप समझ जाओगे कि यहाँ से बुलिश है, लेकिन कंफर्म करना है आपको यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनने देना है, ठीक है। जैसे ग्रीन कैंडल बनेगी हमें वहाँ पे एंट्री लेना है। माराबुजू हो गया। इनसाइड कैंडल मतलब three inside up candlesticks pattern, तो इनसाइड बार कैंडल, ये इसको याद रखना है सातवां आपको, ठीक है। बुलिश हरामी, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बुलिश कैंडल है, बुलिश हरामी हो गया। ट्यूजर बॉटम, ठीक है, three outside up candlesticks pattern, one nick pattern, ठीक है, वन निक पैटर्न। ये रहे थे आपके बुलिश Candlesticks पैटर्न। इन सबको आपको ट्रेडर आपको याद करना है, आपको समझना है और लाइव चार्ट में जाके आपको इनको प्रैक्टिस करना है और इनको देखना है, ठीक है।
आप स्टार्टिंग में ही आप पैसे इन्वेस्ट मत करिए, आप ट्रेडिंग मत करिए, पहले आपको पेपर ट्रेडिंग करना है, पहले आपको बैक टेस्टिंग करना है। इन सबको आपको चार्ट में जाके बैक टेस्टिंग करिए, इन सभी Candlestick पैटर्न को देखिए, समझिए और सीखिए, फिर ट्रेड करिए। आप हमारे चैनल पे आए हैं तो इसका मतलब आपको शेयर मार्केट के बारे में सीखना है, समझना है, तो आप चैनल पे बने रहिए। हम इस चैनल पे बहुत सारे लर्निंग Video लाएंगे, बहुत सारे फ्री के कोर्सेज लाएंगे, जिससे आपको ट्रेडिंग करने में, सीखने में बहुत हेल्प होगी। ठीक है, तो ये रहे थे आपके बुलिश Candlesticks पैटर्न। हम्म, मैं आपको इसकी PDF भी प्रोवाइड करा दूंगा। अब आते हैं bearish candlesticks pattern. Bearish candlesticks pattern, ठीक है, बुलिश मतलब मार्केट ऊपर जाएगा, बीरिश मतलब मार्केट नीचे आएगा। देखते हैं ये कितने प्रकार के होते हैं। हैंगिंग मैन जो बुलिश में था ना, वो उसका उल्टा सेम बीरिश में होता है। वहाँ पे हम क्या देखे थे, हम वहाँ पे क्या देखे थे, हैमर देखे थे, ठीक है, हैमर देखे थे, ग्रीन बना था हम नीचे के साइड में, सपोर्ट के साइड पे हैमर बना था। लेकिन जब बीरिश सिग्नल आएगा तो मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पे हैंगिंग बन, ये भी हथौड़ा बनेगा यहाँ पे भी, ठीक है, यहाँ पे भी हथौड़ा, जैसे बुलिश में क्या हैमर बनता था, हथौड़ा बनता था, यहाँ भी हथौड़ा की तरह बनेगा, लेकिन ये ऊपर के साइड में बनेगा, जहाँ पर रेजिस्टेंस रहेगा वहाँ पे बनेगा, ठीक है, लेकिन ये रेड बनेगा। वो क्या बनता था, ग्रीन बनता था, लेकिन ये क्या बनेगा, रेड बनेगा, ये रेड बना हुआ है, तो इसको बोलते हैं हैंगिंग मैन। हथौड़ा, रेड हथौड़ा मतलब कि हैंगिंग मैन, ग्रीन हथौड़ा मतलब कि हैमर कैंडल। और जो हैमर कैंडल होता है वो ग्रीन वाला, वो सपोर्ट के पास बनता है, और जो हैंगिंग मैन होता है रेड वाला हथौड़ा, वो बनता है रेजिस्टेंस के पास, ठीक है। तो ये हैंगिंग मैन ऊपर की साइड बना, तो यहाँ से मार्केट को जो डायरेक्शन होने वाला है वो नीचे की साइड में होने वाला है। इसको ट्रेड कैसे करना है, जैसे ही हथौड़ा आपको दिखे, हैंगिंग मैन दिखे, रेड, रेड हथौड़ा दिखे रेजिस्टेंस के पास ऊपर के साइड में, तो इसका जो हाई है, इसका जो लो है, इसको हमें मार्क कर लेना है। जैसे ही इसका लो ब्रेक डाउन करे कोई रेड कैंडल, हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है, ठीक है। और इसका जो ऊपर का रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। जितना ये ऊपर साइड में गया था, हमें यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच के हमें यहाँ पे टारगेट ले लेना है, पहला टी वन, और हमें बैठ जाना है ट्रेड को, यहाँ पे हमें शॉर्ट सेलिंग कर देना है, ठीक है, सेल कर देना है। तो ये हैंगिंग मैन रहा आपका ट्रेडर। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं इसकी शॉर्ट में, यहाँ पे एक हैंगिंग मैन बना हुआ है। जैसे ही हैंगिंग मैन का लो ब्रेक हुआ, देखिए एक बड़ी कैंडल ब्रेक की, मतलब सेलिंग प्रेशर आया और हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है। और अच्छा खासा नीचे की साइड में पहला टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिला, जहाँ से मार्केट गया था वहीं से फिर इस पे आ गया है। तो ये हमारा टी वन टारगेट मिल गया है आपको। और स्टॉप लॉस जो हमारा था इसका हाई का स्टॉप लॉस था, ठीक है। तो इस तरह से ये हैंगिंग मैन काम करता है, बीरिश Candlesticks पैटर्न है।
अब आता है शूटिंग स्टार। जैसा कि हमने देखा था बुलिश वाले में हमने देखा था इन्वर्टेड हैमर, यहाँ पे क्या आएगा, उसका उल्टा हैमर बनेगा लेकिन रेड बनेगा, तो क्या हो जाएगा, शूटिंग स्टार। बस शूटिंग स्टार मतलब कि अब गिरने वाला है, कोई ऐसे पकड़ा हुआ है ऊपर के साइड में और नीचे ऐसे छोड़ देगा तो मार्केट गिर जाएगा, ठीक है। तो सेम उसी तरह इसका जो हाई रहेगा हमें वहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, और इसका जो लो रहेगा जैसे ही कोई एक रेड कैंडल ब्रेकडाउन करेगा हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है और अच्छा खासा हमें नीचे के साइड में टारगेट देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला आता है जो बीरिश कैंडल होता है, इसको बोलते हैं बीरिश इंगल्फिंग। हमने बुलिश में क्या देखा था, बुलिश इंगल्फिंग, यहाँ पे देख रहे हैं हम बीरिश इंगल्फिंग, मतलब कि मार्केट ऊपर जा रहा था, ग्रीन कैंडल को एक रेड कैंडल खा गया है, इंगल्फ कर गया है, मतलब यहाँ से अब गिरने वाला है, मतलब कि यहाँ से जो सेलर हैं वो ज़्यादा हावी हैं, ग्रीन कैंडल को खा गए हैं, मतलब बायर को खा रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ से मार्केट का जो पोटेंशियल है, डायरेक्शन है, वो नीचे की साइड में होने वाला है। और इसका जो हाई है हमें इसका स्टॉप लॉस लगाना है, इसका जो लो है जैसे ही ब्रेक डाउन करेगा कैंडल हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और नीचे की साइड में हमें अच्छा खासा टारगेट मिलेगा जो हमारा पहला सपोर्ट रहेगा, ठीक है। ये रही बीरिश कैंडल, बीरिश इंगल्फिंग। अब अगला आता है इवनिंग स्टार। हमने बुलिश में देखा था मॉर्निंग स्टार, यहाँ पर हम देख रहे हैं इवनिंग स्टार। इवनिंग स्टार का जो फॉर्मेशन होता है, एक ग्रीन कैंडल, एक छोटा सा ग्रीन कैंडल और फिर उसके बाद एक रेड कैंडल, ये तीनों कैंडल का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है इवनिंग स्टार। और हमने वही देखा था मॉर्निंग स्टार में, क्या देखा था कि रेड कैंडल, एक छोटा सा रेड कैंडल, फिर एक यहाँ पे ग्रीन कैंडल, ठीक है। तो ये तीनों जो कॉम्बिनेशन था वो वहाँ पे क्या था, बुलिश, बुलिश में देखा था हमने मॉर्निंग स्टार में। लेकिन यहाँ पे जो बीरिश दिखेगा, बीरिश हमें हमेशा देखना है किसी रेजिस्टेंस के पास, ठीक है। वहाँ पे हमें बीरिश अपॉर्चुनिटी देखनी है रेजिस्टेंस के पास। तो ये हमारा रेजिस्टेंस है। यहाँ पे हमने, हमने इवनिंग स्टार देख लिया। इवनिंग स्टार कुछ इस तरह से दिखता है, ग्रीन, छोटा ग्रीन, फिर एक बड़ा सा रेड कैंडल, और इन तीनों कैंडल का जो फॉर्मेशन है वो इवनिंग स्टार हो जाएगा। इसमें ट्रेड कैसे करना है, इसका जो हाई रहेगा हमें स्टॉप लॉस लगाना है, इस कैंडल का जो लो रहेगा जैसे इसको ब्रेकडाउन करेगा कोई अगली रेड कैंडल तो हमें यहीं पे एंट्री लेना है और हमें नीचे के साइड में टारगेट मिलेगा, हमें यहाँ पे सेल कर देना है, ठीक है। ये रहा इवनिंग स्टार। इवनिंग स्टार का हमने आपको यहाँ पे चार्ट का स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं। मार्केट ऊपर की साइड में जा रहा था, ग्रीन बना, एक छोटा सा यहाँ पे ग्रीन बना, ठीक है, फिर एक रेड बना। इन तीनों को कॉम्बिनेशन क्या हो गया, इवनिंग स्टार। जैसे ही इसका लो को ब्रेक किया हमने, इसका सब मार्क कर लिया और लो ये हाई रहा, ये लो रहा। लो को ब्रेक किया, एक रेड कैंडल यहाँ पे हमने यहीं पे एंट्री ले लिया और एक अच्छा खासा देखिए आप जहाँ से मार्केट ऊपर गया था ना वहीं पे वहीं पे हमें टारगेट मिला है, ठीक है। तो ये हमारा सपोर्ट हो जाएगा, ये हमारा रेजिस्टेंस हो जाएगा। अब आपको Support Resistance नहीं पता है तो Video देख लीजिए, बहुत मतलब कि अच्छा इसमें आपको ट्रेड मिलता है अगर आपको Support Resistance पता चल जाता है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस के पास आपको जो रेजिस्टेंस है वहाँ पे आपको इवनिंग स्टार मिला और टारगेट हमें ये सेट कर देंगे हम, और हम स्टॉप लॉस ये सेट कर देंगे उसका हाई, और इसके ब्रेकडाउन करने पर हमें कंफर्मेशन मिल जाएगा और हमें यहीं पे एंट्री ले लेना है। तो इवनिंग स्टार आपको इस तरह से ट्रेड करने को मिलेगा। अब अगला जो बीरिश कैंडल आता है वो डार्क क्लाउड आता है। डार्क क्लाउड को हमें मार्केट ऊपर की साइड में जा रहा था, ठीक है। इसमें क्या होगा कि ये जो ग्रीन कैंडल है ना, इसके अगला जो रेड कैंडल है ना, इसके 50% के नीचे क्लोज हो जाएगा। बुलिश में क्या होता था, बुलिश में क्या होता था, मार्केट नीचे गिर रहा था, मार्केट क्या कर रहा था, नीचे गिर रहा था। यहाँ पे एक रेड कैंडल बनी थी, इसका जो 50% था इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज हुई थी, तो हमने देखा था ना वहाँ पे डार्क क्लाउड, ठीक है। तो यहाँ पे हम बीरिश में देख रहे हैं, तो बीरिश में मार्केट ऊपर जा रहा है, लेकिन एक रेड कैंडल इस कैंडल के 50% के नीचे क्लोज हो गई। तो यहाँ पे ये कैंडल का फॉर्मेशन हमें दिखाता है कि मार्केट का जो पोटेंशियल है वो नीचे के साइड में जाने वाला है, ठीक है। तो ये एक बीरिश कैंडल है। इसमें ट्रेड कैसे करना है, इसका जो हाई रहेगा हमें स्टॉप लॉस लगाना है। जैसे ही ये कैंडल 50% नीचे क्लोज हुई तो एक और कैंडल हमें कंफर्म करने देना है, रेड कैंडल बनने देना है। जैसे ही कंफर्म हुआ हमें यहाँ पे एंट्री लेना है। अगर कंफर्म नहीं हो रहा है, अगर फिर से ग्रीन बन जा रहा है तो हमें ये छोड़ देना है, ये ट्रेड ही गलत है, मतलब ये पैटर्न ही गलत है, हमें छोड़ देना है और हमें कंफर्म करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से हमें इसको, इस कैंडल को ट्रेड करना है, डार्क क्लाउड को। अब अगला कैंडल आता है three black crown candlesticks pattern, three black crowns candlesticks pattern, ठीक है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि बुलिश वाले में कि तीन ऐसे ग्रीन कैंडल बने थे ऊपर के साइड में, इसको मैं वो ग्रीन ले लेता हूँ तब आपको क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। तो बुलिश में हमने क्या देखा था, थ्री ग्रीन ऐसे बन रहे थे, ठीक है, तो वो बुलिश का सिग्नल था। इसमें क्या है कि रेड बने हुए हैं, क्या बने हुए हैं, रेड कैंडल बनी हुई है, सॉरी इसमें क्या बना हुआ है, रेड कैंडल, ठीक है। तो जैसे मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पे थ्री ऐसा तीन कैंडल लगातार कंटिन्यू कंटिन्यू आपको दिख जाए, वो भी किस तरह से दिखे, इसको कैसे पहचानना है, ठीक है। इसका जो लो है इसके हमेशा ये कोशिश करेंगे इसके लो के नीचे क्लोज हो, ठीक है। फिर इसने लो यहाँ लो बनाया यहाँ पे, फिर इसके लो के नीचे क्लोज हुआ, तो ये तीनों एक दूसरे के लो, लो के नीचे क्लोज होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये तीनों का फॉर्मेशन क्या हो जाएगा कि बीरिश कैंडल है। यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो बीरिश है। इसको हमें किस तरह से ट्रेड करना है, इसका जो ऊपर का रहेगा हमें यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है और इस कैंडल पे हमें एंट्री लेना है और टारगेट हमें कितना मिलेगा, जितना ऊपर गया था इसने नीचे हमें टारगेट देखने को मिलेगा।
वहाँ पर हमने देखा था ग्रीन माराबोजू देखा था, यहाँ पे हम बुलिश में देखा था ग्रीन माराबोजू, बीच में देखेंगे हम ब्लैक माराबोजू, मतलब कि रेड माराबोजू। ये माराबोजू कैंडल बन गया, इसमें विक नहीं होता है, ठीक है, इसमें विक नहीं होता है, सिर्फ बॉडी होती है, इसमें सिर्फ बॉडी होती है। और हम जहाँ पे भी सिर्फ बॉडी देखें तो वो माराबोजू कैंडल होता है। माराबोजू कैंडल अगर रेजिस्टेंस के पास अगर रेड बने तो मार्केट का पोटेंशियल नीचे जाने वाला है, अगर सपोर्ट के पास बने या ग्रीन बने माराबोजू तो मार्केट का पोटेंशियल ऊपर जाने वाला है। अभी हम बीरिश की बात कर रहे हैं, तो ये मार्केट ऊपर जा रहा था, या रेजिस्टेंस के पास माराबोजू बना, रेड बनी, यहाँ से मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। तो हमने पहचान लिया नीचे आएगा, लेकिन ट्रेड किस तरह से करना है, इसका जो हाई है हमें स्टॉप लॉस लगाना है, इसका जो लो है इसके नीचे एक और रेड कैंडल का कंफर्म करना है हमें, और यहीं पे हमें एंट्री लेना है, ठीक है। तो ये माराबोजू को हमें इस तरह से ट्रेड करना है। अब अगला आता है three inside down candlesticks pattern. Same उसी तरह ये इनसाइड कैंडल आपको देखना है, ठीक है। आपको सिर्फ क्या देखना है, इनसाइड मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पे ग्रीन कैंडल के अंदर में एक इनसाइड कैंडल बनी हुई है। जब भी इस इनसाइड कैंडल का <clears throat> जिस इनसाइड कैंडल का जिस साइड ब्रेक करता है, अगर ऊपर के साइड में ब्रेक कर दिया, इधर ऊपर साइड ब्रेक कर दिया तो ये ऊपर जाएगा, ठीक है। अगर इस इनसाइड कैंडल का नीचे, इसका जो देखो लो है, इसका हाई है, जो इनसाइड कैंडल हमने मार्क कर लिया, इस लो के नीचे अगर अगली कैंडल क्लोज हो गई तो ये कंफर्म कर दिया कि इनसाइड कैंडल को इसने ब्रेक डाउन कर दिया है और ये हाई प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, ठीक है। तो आपको हमेशा इसको याद रखना है। पहला चीज़ क्या पहचानना है आपको, इनसाइड कैंडल हमेशा याद रखना है, ज़्यादा आप मत समझो नहीं तो कंफ्यूज होगे। हमेशा क्या याद करना है, इनसाइड कैंडल। इनसाइड कैंडल बहुत सारे ट्रेडर इनसाइड कैंडल की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को यूज करते हैं और प्रॉफिट करते हैं। तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कैंडल पैटर्न है इनसाइड कैंडल। जैसे ही मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बनेगी। अब इस इनसाइड कैंडल का जिस साइड ब्रेक मिलेगा उस साइड हमें एंट्री लेना है। तो इसका जो लो था नीचे, नीचे के साइड में मिला ब्रेक हमें एक कैंडल का, तो हमें नीचे के साइड जाना है और हंड्रेड परसेंट जो पोटेंशियल होगा नीचे जाने वाला है ये। तो इस तरह से हमें इसको ट्रेड करना है इनसाइड कैंडल को, ठीक है। अब ट्रेडर आगे बढ़ते हैं, बीरिश हरामी। बीरिश हरामी मतलब कि चाहे आपको उसको इनसाइड कैंडल बनो बोलो, चाहे आपको उसको बीरिश हरामी बोलो, ठीक है। तो वो सेम पैटर्न है। तो ये मैंने आपको पहले बता दिया कि इनसाइड कैंडल ही देखना है हमें, बीरिश हरामी, ठीक है। तो इनसाइड कैंडल जहाँ देखे आपको, आपको वहाँ पे नीचे के साइड में जाना है, बीरिश जाना है आपको। तो मार्केट ऊपर जा रहा था, ग्रीन कैंडल बनी, उसके अंदर में एक रेड कैंडल बन गई। इसका जो लो है अगर नीचे ब्रेक डाउन कर दिया एक रेड कैंडल तो हंड्रेड परसेंट ये कंफर्म हो जाएगा। अगर नहीं करता है, ठीक है, अगर ब्रेक डाउन नहीं करता है, ऊपर साइड में फिर से ग्रीन बन जाता है, तो हमें इसको छोड़ देना है, ठीक है, ये ट्रेड गलत है। तो ये इनसाइड कैंडल को ही बीरिश हरामी बोलते हैं। तो इनसाइड कैंडल बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पैटर्न है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है।
Tweezer top candlesticks pattern, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें दोनों कैंडल का हाई सेम होता है। Tweezer top candlesticks pattern में दोनों कैंडल का हाई सेम होता है, ठीक है। जहाँ पे आपको जैसे मार्केट ऊपर जा रहा था, एक कैंडल बनी, फिर से एक रेड कैंडल बन गई, लेकिन इन दोनों का जो हाई था वो सेम था, तो वहाँ पे ट्वीजर टॉप हो जाएगा। तो ये भी एक बीरिश Candlesticks Pattern है। इसको हमें ट्रेड कैसे करना है और हमें कंफर्म करना है, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, इस कैंडल के नीचे एक और कैंडल को क्लोज होने देना है, रेड कैंडल को। यहाँ हमें यहाँ कंफर्म हो जाएगा, यहाँ पे हमें एंट्री लेना है और टारगेट हमें जितना ये ऊपर साइड में गया था ये उतना हमें नीचे के साइड में टारगेट देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगला आता है three outside down candlesticks pattern. हमने वो बुलिश में देखा था, अब इसमें डाउन देख रहे हैं, तो सॉरी <clears throat> ये रहा three outside down candlesticks pattern. Market ऊपर जा रहा था, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एक बीरिश इंगल्फिंग कैंडल की तरह यहाँ पे फॉर्मेशन होगा इसका, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत हो, यहाँ पे सिर्फ आपको देखना है बीरिश इंगल्फिंग, ठीक है। बीरिश इंगल्फिंग आपने देखा कि ग्रीन वाले को रेड वाला खा गया, मतलब यहाँ से मार्केट गिरने वाला है, ठीक है। तो अगली कैंडल क्यों यहाँ पे बनाया है, क्योंकि एक कंफर्मेशन हमने आपको बताया था ना, बीरिश इंगल्फिंग में ग्रीन बने रेड बने, ये इंगल्फिंग हो गया, बीरिश इंगल्फिंग हो गया। हमें इसको कंफर्म कैसे करना है, इसका जब लो ब्रेक हो, यहाँ पे लो ब्रेक हो गया है, तो वही एक पैटर्न बना के इसने यहाँ पे बता दिया है। तो ये एक्चुअली है वही बीरिश इंगल्फिंग और उसका कंफर्मेशन है। इसका ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है, कंफर्म मिल गया है तो हमें यहाँ पे एंट्री ले लेना है और टारगेट जितना ऊपर गया था उतना नीचे टारगेट मिलेगा हमें, ठीक है। हमने देखा रिवर्सल और क्या देखा हमने, नेचुरल देखा। नेचुरल हमने देखा डोजी देखा, और हमने रिवर्सल में देखा बुलिश रिवर्सल और बीरिश रिवर्सल। अब कुछ कंटिन्यूशन Candlesticks Pattern है जो मार्केट को कंटिन्यू रहेगा ये इंडिकेट करते हैं। या तो बुलिश है तो बुलिश कंटिन्यू रहेगा, या अगर बीरिश है तो बीरिश कंटिन्यू रहेगा। ये Candlesticks Pattern उनको इंडिकेट करते हैं। चलिए हम देखते हैं आगे। Video में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि, कि अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। देखिए जो हमारा जो ये कंटिन्यूशन Candlesticks Pattern है वो है, पहला है spinning top candlesticks pattern. इसमें क्या होता है कि जो विक होता है और विक ज़्यादा होता है लेकिन बॉडी बहुत छोटी होती है, इसको spinning top candlesticks pattern बोलते हैं, ठीक है। बॉडी बहुत छोटी होती है लेकिन जो विक होता है वो बड़ा होता है। तो इसको हमें ट्रेड कैसे करना है, हमें हाई लो मार्क कर लेना है, हमने आपको बताया था हाई लो मार्क कर लेंगे। ये रहा इसका हाई, ये इसका लो रहा। जैसे ही कोई कैंडल, ग्रीन कैंडल इसको हाई को ब्रेक आउट करती है तो हमें यहाँ पे एंट्री लेना है। जैसे ही अगर इसका कोई लो को लो को अगर ब्रेक डाउन करता है तो हमें यहाँ पे सेल साइड जाना है। अगर इसका हाई को ब्रेकआउट करता है तो हमें यहाँ पे बाई साइड जाना है। हमने आपको पहले बताया था बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर, ठीक है। तो ये कंटिन्यूशन है, मतलब कि हमें यह ध्यान रखना है कि मार्केट अगर नीचे साइड में आ रहा था, अगर यहाँ पे ये बन गया तो मतलब ये साफ साफ इंडिकेशन है कि ये बीरिश को कंटिन्यू करेगा। अगर मार्केट ऊपर के साइड में जा रहा था ऐसे ऐसे ऐसे, अगर यहाँ पे ये स्पिनिंग टॉप बन गया तो यहाँ पे ये इंडिकेशन हमें मिल सकता है कि ये बुलिश को कंटिन्यू करेगा। कब करेगा कंटिन्यू? जब जैसे ऊपर जा रहा था यहाँ पे ये बन गया ये, तो इसका जो हाई है यहाँ पे एक और कैंडल यहाँ पे हमें क्लोज होने देना है, ग्रीन कैंडल, तभी, ठीक है, तो तब ये बुलिश को कंटिन्यू करेगा। अगर मार्केट नीचे आ रहा था, अब यहाँ पे बन जाता है, तो यहाँ पे इसका जो लो है यहाँ पे नीचे एक रेड कैंडल क्लोज होनी चाहिए, तब हमें यहाँ पे कंफर्म होगा कि ये बीरिश को कंटिन्यू करेगा। तो ये कंटिन्यूशन Candlesticks पैटर्न है। Falling three method methods candlesticks pattern, ये भी एक कंटिन्यूशन है। अगर इसको बुलिश को कंटिन्यू करना है, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है बुलिश को कंटिन्यू करना है, अगर ये बन गया, ठीक है, तो हमें ये इंडिकेट मिल जाएगा कि ये बुलिश को कंटिन्यू करेगा, ठीक है। अगर मार्केट नीचे के साइड में जा रहा था, बीरिश था, अगर ये ये पैटर्न बन गया तो हमें ये इंडिकेट करेगा कि यहाँ से ये कंटिन्यू रखेगा अपने बीरिश कंटिन्यूशन को, ठीक है। इसको हमें ट्रेड कैसे करना है, इसका हाई लो मार्क कर लेना है। जैसे ही फिर से इसका लो ब्रेकडाउन करेगा कैंडल, कोई रेड कैंडल, तो ये कंफर्म हो जाएगा और हमें यहाँ पे सेल के साइड में एंट्री लेना है। अगर बुलिश कंटिन्यूशन को अगर इंडिकेट कर रहा है तो इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज होना चाहिए। ऊपर साइड में मार्केट जा रहा था, ये बन गया पैटर्न, तो बुलिश कैंडल यहाँ पे क्लोज होनी चाहिए इसके हाई के ऊपर, तो यहाँ पे यहाँ पे जो हमारा इंडिकेशन है वो है कंफर्म हो जाएगा कि ऊपर मार्केट जाएगा, बुलिश होगा, ठीक है। अब अगला आता है rising three method candlesticks pattern, ठीक है। ये भी एक कंटिन्यूशन पैटर्न है, ठीक है। तो ये क्या है, ये बुलिश कंटिन्यूशन पैटर्न है, ठीक है, ये बुलिश कंटिन्यूशन पैटर्न है। जैसे मार्केट मान लीजिए ऊपर की साइड में जा, जा रहा था ऐसे ऐसे, ये पैटर्न बन गया, तो ये पैटर्न इंडिकेट करेगा कि ये जो बुलिश हमारा जो मार्केट चल रहा है उसको कंटिन्यू करने वाला है, ठीक है। और इसके पीछे जो था ये था बीरिश कंटिन्यूशन। अगर मार्केट नीचे आ रहा है, अगर ये पैटर्न आपको दिख गया तो इसका मतलब ये इंडिकेटर ये इंडिकेट करेगा कि मार्केट जो बीरिश मार्केट है उसको कंटिन्यू करने वाला है, ठीक है।
अब ये अपसाइड ताउस्की Candlesticks Pattern, ठीक है, ये भी एक कंटिन्यूशन Candlesticks Pattern है। अब ये बुलिश कैंडल, बुलिश को कंटिन्यू रखेगा या बीरिश को कंटिन्यू रखेगा तो उसको हमने आपको बता दिया है। अगर ये बीरिश को कंटिन्यू करेगा तो ये जहाँ पे बना ये, ठीक है, इसका हाई लो हमें मार्क कर लेना है, तुरंत मार्क करना है हाई लो। अगर इसके नीचे अगर एक रेड कैंडल ब्रेकडाउन करता है तो ये बीरिश को कंटिन्यू करेगा, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर जा रहा था, ये बन गया, तो हमें इसका तुरंत हाई लो मार्क करना है। हमें क्या करना है, इसका हाई लो, हाई और लो मार्क करना है। अगर इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल, ग्रीन कैंडल जी लिख दिया मैंने, ग्रीन कैंडल अगर क्लोज हो गई ऊपर तो हमें यहाँ पे एंट्री लेना है, बाइंग साइड जाना है और ये इंडिकेट करेगा, मतलब ये इंडिकेशन है कि मार्केट बुलिश को कंटिन्यू करने वाला है। डाउन साइड में, डाउन साइड में Candlesticks Pattern, अगर मार्केट नीचे आ रहा था, एक Candlesticks Pattern आपको दिख गया तो तुरंत हमें इसका क्या करना है, हाई और लो को मार्क करना है। हाई और लो हमने मार्क कर लिया। अगर इस लो के नीचे अगर एक कैंडल, रेड कैंडल क्लोज हो गई तो हमें ये कंफर्म हो जाएगा कि ये मार्केट नीचे आ रहा था तो नीचे मतलब कि बीरिश को कंटिन्यू करेगा, ठीक है। Mat hold candlesticks pattern, ये भी एक कंटिन्यूशन पैटर्न है। अगर मार्केट ऊपर जा रहा था, ये आपको पैटर्न दिख गया, ठीक है, ये आपको पैटर्न दिख गया तो ये बुलिश को कंटिन्यू करेगा। तुरंत हमें इसका हाई और लो मार्क करना है। इस लो के ऊपर अगर एक ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाती है तो हमें यहाँ पे बाइंग साइड जाना है और इसका जो लो रहेगा हमें यहाँ के स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है। <clears throat> तो mat hold candlesticks pattern ये कंटिन्यूशन पैटर्न्स है। And finally thanks for watching. आपने लास्ट तक मेरा Video देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I hope इस Video में आपको कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ समझने को मिला होगा, ठीक है। तो अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और Video को लाइक कर दीजिए। शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको इस कोर्स की वाकई में ज़रूरत है, उनको सीखना है और शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है और एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है। आपको हम बता दें कि हमने आपको स्टार्टिंग बताया था कि आप हमारा फ्री का ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार फिर आपको बता रहे हैं कि आप मेरा फ्री का ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना होगा, नीचे दिए गए लिंक से अपस्टॉक में आपको एक अकाउंट ओपन करना है। अकाउंट ओपन करने के बाद आपको नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पे अपना स्क्रीनशॉट भेजना है। हम आपको डेट और टाइमिंग बता देंगे किस डेट और टाइमिंग पे आपको हम ट्रेनिंग आपको दी जाएगी। ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री है, ट्रेनिंग ऑनलाइन होगी गूगल मीट पे, ठीक है। ट्रेनिंग में हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, बेसिक्स टू एडवांस। आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे हम आ, कुछ स्टॉक्स और अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो निफ्टी, बैंक निफ्टी के हम चार्ट का एनालाइज करके एनालिसिस करके हम चार्ट को अपडेट करते हैं और कुछ स्टॉक्स का भी हम चार्ट एनालाइज करके अपडेट करते हैं कि किस लेवल पे एंट्री है, किस लेवल पे हमें बाइंग एंट्री है, किस लेवल पे हमें सेल एंट्री है, वो सारा चीज़ें हम वहाँ पे अपडेट करते हैं। तो टेलीग्राम का भी हमने लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए और आप हमारा फ्री का ट्रेडिंग प्रोग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आप ये वीडियो कब देख रहे हैं, ये मैंने, आप कभी भी इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप कभी भी अपना अकाउंट ओपन करके स्क्रीनशॉट भेज के आप हमारा फ्री का ट्रेडिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार आपको हम फिर से रिवाइज करवा देते हैं स्टार्टिंग से, ताकि आपको एक क्लियर हो जाए माइंड में। तो हम फिर से पीछे जाते हैं <clears throat> और एक क्विक हम रिमाइंड करेंगे कि क्या क्या Candlesticks पैटर्न थी। और जितना आपने देखा इस वीडियो में, इतने ही Candlesticks पैटर्न होती हैं। अगर आपने इन सबको लाइव मार्केट में अप्लाई करके प्रैक्टिस करके अगर आपने सीख लिया, समझ लिया, तो आप एक अच्छा प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनोगे। और सिर्फ Candlesticks पैटर्न सीखने से आप आपको <clears throat> पूरी जानकारी नहीं हो पाएगी, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखना पड़ेगा स्टॉक मार्केट में। ये एक बेसिक है, पहला टॉपिक है जिसको आपको बेसिक समझना है, ठीक है। आगे तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है, ट्रेंड लाइन आता है, Support & Resistance आता है, प्राइस एक्शन ट्रेडिंग आती है, हाँ, सप्लाई एंड डिमांड जोन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको सीखना है। और तो इसी वीडियो, इसी चैनल पे आपको सब मिलने वाला है। तो हम केक एक रिमाइंड करते हैं। टाइप पे हमने देखा था रिवर्सल, कंटिन्यूशन और नेचुरल, ठीक है। ये कैंडल का हमने देखा था, बॉडी देखा था, विक देखा था और हाई और लो देखा था हमने। नेचुरल पैटर्न में डोजी देखा था, डोजी कुछ इस तरह से दिखता दि, दिखा था। और इसमें क्या होता है, बॉडी नहीं थी, विक नहीं था और सिर्फ ये प्लस के निशान जैसा डोजी दिखा था। डोजी की फैमिली थी doji star, long doji, greystone doji, butterfly doji और four price doji. Butterfly doji मतलब कि बुलिश का सिग्नल है, ग्रेस्टोन डोजी मतलब कि बेरिश का सिग्नल है और डोजी स्टार मतलब कि ये नेचुरल है। इसको हमें किस तरह से ट्रेड करना है हमने बताया था। इसका हाई ब्रेक करेगा तो ऊपर जाना है, लो ब्रेक कर, डाउन करेगा तो नीचे जाना है हमें। बुलिश में हमने देखा था hammer, invert hammer, bullish engulfing, morning star, price pattern, three wide shoulders, marubozu candlesticks pattern, three inside up candlesticks pattern मतलब कि हाँ इनसाइड कैंडल, बुलिश हरामी ये भी इनसाइड कैंडल। टीजर बॉटम हमने देखा था कि इसका मतलब कि हाई, इसके हाई के अंदर ही एक इन्वर्टेड हैमर बनेगा।
हाँ, ये बुलिश, बुलिश इंगल्फिंग का कैंडल था, three outside up candlesticks pattern, one nick pattern. Bearish में हमने देखा था hanging man, shooting star, bearish engulfing, evening star, dark cloud candlesticks pattern, three black crows candlesticks pattern, black marubozu candlesticks pattern, bearish है ये, three inside down candlesticks pattern, bearish harami candlesticks pattern, tweezer top candlesticks pattern, three outside down candlesticks pattern. और कंटिन्यूशन में हमने देखा था स्पिनिंग टॉप, हाँ, falling three methods candlesticks pattern, rising three methods, upside Tauski, down side mat hold, ये सब सारी चीज़ें हमने देखा था, ठीक है। तो I hope आपको Video में बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Video को लाइक कर दीजिए और हमारा फ्री का Training Program भी ज्वाइन कर लीजिए और हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।